Budget में सरकार buyback tax में ला सकती है कुछ बदलाव। पूरी जानकारी पाने के लिए चलते हैं Zee Business संवाददाता तरुण शर्मा के पास। तरुण, बताइए क्या एक्सक्लूसिव डिटेल है आपके पास?
देखिए, जिस तरीके से बजाज Budget की प्री Budget का प्रोसेस स्टार्ट हो गया है और इस Budget के में कई ऐसे प्रावधान हैं जिसमें चेंजेस होगा, जिसमें एक buyback के टैक्सेशन की पॉलिसी को चेंज करने पर विचार चल रहा है। जितने भी मार्केट पार्टिसिपेंट्स हैं या सेबी है, कैपिटल मार्केट रेगुलेटर, उन्होंने रिकमेंडेशन दी है कि buyback का जो टैक्स टैक्स कलेक्ट करने का जो तरीका है उसमें बदलाव किया जाए। अब बदलाव क्या हो ये हम अपने दर्शकों को बता रहे हैं। बदलाव ये हो सकता है कि अभी जो टैक्स है वो कंपनी पे करती है, उस उसकी जगह जो buyback में हिस्सा लेंगे वो उन निवेशकों को वो buyback tax पे, पे करना होगा। आ, इसका लॉजिक जो मार्केट पार्टिसिपेंट है सेबी जो है वो रेवेन्यू डिपार्टमेंट को ये दे रही है कि जो लोग buyback में हिस्सा नहीं लेते आ, उनको भी buyback tax का बाहर झेलना पड़ता है, क्योंकि कंपनी जब buyback करती है तो और जो तो जो कंपनी को टैक्स देना पड़ता है, तो इस वजह से जो लोग इसमें पार्टिसिपेट नहीं भी करते तो उनको भी, उन पे भी टैक्स की ज़िम्मेदारी आ जाती है। तो इससे बढ़िया यह है कि आप जो buyback के, के प्रोसेस में हिस्सा ले उनसे टैक्स कलेक्ट किया जाए। लेकिन जो रेवेन्यू डिपार्टमेंट का जो कंसर्न है वो ये है कि कई सारे फॉरेन इन्वेस्टर्स भी कंपनी में होते हैं और ट्रीटी में कई बार ऐसा होता है कि ट्रीटी में आपको कम टैक्स पे करना है, लेकिन हो सकता है कि buyback में आपको ज्यादा टैक्स पे करना पड़े। तो इस अनुमति को दूर करना सरकार चाह रही है, लेकिन एक एफ I I को ध्यान में रखते हुए कि जो ट्रीटी है, जो टैक्स है, उसको भी ध्यान में रखा जा रहा है। तो इस वजह से जो buyback की जो कंडीशन है उस पे सरकार तैयारी कर रही है।
ओके, तो Budget में एक बड़ा बदलाव, एक बड़े ऐलान की तैयारी हो रही है। buyback tax में एक बड़ा बदलाव देखने को मिल सकता है। शुक्रिया तरुण, वो पूरी डिटेल्स दर्शकों के सामने रखने के लिए।